Hello everyone, good afternoon, welcome back to Parcham. I am Pooja और आज हम डिस्कस करेंगे Mughal Sultanate का लास्ट पार्ट। हम बात करेंगे पोस्ट Mughal Period के कि Aurangzeb के बाद किस तरीके से Mughal Sultanate थी और फिर किस तरीके से धीरे धीरे declined हुआ, धीरे धीरे Mughal Sultanate का पतन हुआ। और एक बहुत अच्छा आंसर राइटिंग क्वेश्चन यहाँ से फ्रेम हो सकता है कि मुगल के पतनों का कारण क्या है, संक्षिप्त में बतवाए, बतलाइए या डिस्क्रिप्शन दीजिए या ब्रीफ में लिखिए कि क्या रीज़न था decline of mughal. तो यहाँ पे जो पोस्ट Mughal Period रहा है, जो जो भी रूलर रहे हैं और उनके बारे में जो जो भी खास बातें रही हैं, केवल हम उनको डिस्कस करेंगे, है ना। जैसे कि, अ, क्वेश्चन कैसे फ्रेम होता है, क्वेश्चन आता है कि नादिर शाह का हमला किसके समय हुआ था, राजा राम मोहन राय को राजा के टाइटल किसने दिया था, मोहम्मद शाह, अ, अब, अ, सॉरी, अहमद शाह अब्दाली, अ, का आक्रमण कब भारत पर हुआ था या किसके समय हुआ था, पहला पेंशन भोगी कौन था। मतलब समझ रहे हैं ना किस तरीके से क्वेश्चन यहाँ पे प्रीलिम एग्जाम में फ्रेम हो सकते हैं, वन डे एग्जाम में फ्रेम हो सकते हैं। तो उन पॉइंट्स को ध्यान में रखते हुए ये पूरा सेशन तैयार किया गया है। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और बताइएगा कैसा लगा आपको आज का सेशन, ठीक है। तो आज हमें जो कहानी डिस्कस करनी है बेसिकली 1707 से लेकर 1857 मतलब 1857 की क्रांति तक की बातें करनी है। बीच में कुछ चीज़ें ऐसी आएंगी जो Modern History से लिंक्ड होंगी, जैसे battle of Plassey, battle of Panipat, battle of Buxar. तो ये सब हम Modern History में पढ़ चुके हैं। अगर आपको वो वीडियोस देखने हैं तो Parcham की प्लेलिस्ट में जाके वो सारे वीडियोस आपको मिल जाएंगे, आप वहाँ से देख सकते हैं। रही बात पीडीएफ की, तो Parcham की वेबसाइट पे विजिट करोगे तो क्लास का पीडीएफ मिल जाएगा। और जैसा कि मैं हमेशा कहती हूँ, कॉपी पेन को साथ में लेकर रखिए और इंपॉर्टेंट नोट्स आप खुद ही नोट डाउन करते जाइए। पहली बार आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। आइए सेशन की शुरुआत करते हैं। तो Aurangzeb की बात करते हैं। तो यहाँ पे देखो बाबर थे, बाबर के बाद हुमायूं हुए, अकबर हुए, अ, जहांगीर हुए, शाहजहां हुए और फिर Aurangzeb हुए। Aurangzeb तक Mughal Sultanate बहुत एक्सपांड हो रही थी, बहुत विस्तार हो रहा था, बहुत ही फली फूली सल्तनत थी Mughal Sultanate. लेकिन after the death of the Aurangzeb Mughal Sultanate धीरे धीरे declined होने लगी, क्योंकि उसके बाद के जो राजा थे वो उतने ज़्यादा योग्य नहीं थे, अयोग्य थे, उतने ज़्यादा उनके पास कुशल पॉलिसीज़ नहीं थी, एडमिनिस्ट्रेशन उनका अच्छा नहीं था, जिसके कारण Mughal Sultanate धीरे धीरे declined होता गया। अब 1707 में Aurangzeb की डेथ हो जाती है, लेकिन Aurangzeb मरने से पहले यहाँ पर उसके तीन बेटे रहते हैं। अब वो बेटे आपस में लड़ेंगे for the battle of succession कि हम बैठेंगे गद्दी पर, है ना। तो यहाँ पे वही कार्यक्रम शुरू हो रहा है। तो हम बात करते हैं यहाँ पर मुज़ाम की। मुज़ाम को हम बहादुर शाह फर्स्ट के नाम से जानते हैं। ये Aurangzeb के तीसरे नंबर के बेटे होते हैं और ये आठवें नंबर के मुगल एम्परर होते हैं, मुगल गद्दी पे बैठने वाले राजा होते हैं। फोर्टीन्थ ऑफ अक्टूबर 1643 को Burhanpur, which is situated in Madhya Pradesh, जहाँ पर आसिरगढ़ का किला मिलेगा, जिसको दक्षिण का प्रवेश द्वार भी कहते हैं और जिसको, जिस दरवाजे को अकबर ने गोल्ड की की से खोला था, वही जगह है बुरहानपुर।
ठीक है, साथ ही साथ मैंने आपको बताया था कि बुरहानपुर में किसी की डेथ हुई थी, कोई ऐसा Mughal Sultanate से रिलेटेड व्यक्ति था जिसकी डेथ हुई थी, तो उस व्यक्ति का नाम अगर हमको कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा तो बहुत अच्छा हो जाएगा। तो मुज़ाम बहादुर शाह फर्स्ट जो है वो आठवें मुगल रूलर के रूप में गद्दी पर बैठते हैं। गद्दी पे बैठने के पहले वो काबुल, लाहौर और आगरा के गवर्नर के पद पर काम करते रहते हैं। जब Aurangzeb की डेथ हो जाती है तो उनके जो बेटे होते हैं मोहम्मद कम बख्श, मोहम्मद आजम शाह और एक हो गए ये मुजाम, इन तीनों के बीच में बैटल ऑफ सक्सेशन लड़ाई होती है। मुजाम जो होते हैं वो गवर्नर होते हैं काबुल के, मोहम्मद खान बख्श दक्खन के गवर्नर होते हैं और मोहम्मद आज़म शाह जो है वो गुजरात के गवर्नर होते हैं। तो इन तीनों के बीच में बैटल होती है, एक बहुत ही फेमस बैटल होती है which is the battle of Hyderabad 1709 में होती है। ये battle of Hyderabad Bahadur Shah first या मुजाम साथ ही साथ काम बख्श के बीच में होती है, जिसमें काम बख्श बुरी तरीके से इंजर्ड हो जाते हैं और बाद में उनकी डेथ हो जाती है। तो बहादुर शाह फर्स्ट जो है वो मुगल तख्त के शासन पर बैठते हैं, मतलब अगले मुगल सुल्तान बनते हैं। अब ये पॉलिसी अपनाते हैं कि जाटों के साथ अब हमें लड़ाई नहीं करनी, जितने लंबे समय से गुरु अर्जुन देव से, जहांगीर के समय से जो सिखों के साथ लड़ाई चल रही है, अब हमको वो लड़ाई नहीं करनी, हम गुरु, गुरु गोविंद सिंह जो दस, दसवें गुरु हैं सिखों के, उनके साथ अच्छे रिलेशन बनाते हैं। तो बिल्कुल इन्होंने गुरु गोविंद सिंह जो कि सिखों के दसवें गुरु हैं उनके साथ अच्छे रिलेशन बनाए। लेकिन गुरु गोविंद सिंह की डेथ के बाद जब बंदा बहादुर आते हैं तो वो वापस से विद्रोह शुरू कर देते हैं। तो बंदा बहादुर और यहाँ पे बहादुर शाह फर्स्ट के बीच में डिस्प्यूट्स होते हैं, लड़ाइयाँ होती हैं। कुछ बुक्स में लिखा है, हो सकता है आपके बुक में भी लिखा हो या हो सकता है ना लिखा हो। सो, यहाँ पे कुछ बुक में लिखा है कि बंदा बहादुर के साथ जब लड़ाई कर रहे होते हैं बहादुर शाह फर्स्ट, तो उस समय इनकी डेथ हो जाती है, ऐसा कुछ पुस्तक में लिखा है। कुछ बुक कहती है कि बीमारी के कारण हुई है, है ना। तो सर अब अलग-अलग पब्लिकेशन के द्वारा अलग-अलग बातें लिखी गई हैं। तो बंदा बहादुर का डिस्प्यूट या बंदा बहादुर की जो लड़ाई या विद्रोह होता है वो बहादुर शाह फर्स्ट या मुजाम के समय ही देखने को मिलता है। इनके समय राजपूतों का विद्रोह भी देखने को मिलता है, ठीक है। दुर्गादास राठौर जो है वो राजपूत के लीडर होते हैं और उस समय भी यहाँ पर आपको विद्रोह देखने को मिलेगा। फिर फिफ्टींथ ऑफ मई को इनकी डेथ हो जाती है और मोती मस्जिद जो कि मैंने बताया था, मोती मस्जिद जो है वो लाल किले में Aurangzeb के द्वारा बनवाई गई एक मस्जिद है, मोती मस्जिद, पर्ल मस्जिद के नाम से भी जानते हैं। वहाँ पर कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की दरगाह के बाजू में ही इनका भी टॉम बनाया गया है। 1713 में इनकी डेथ हो जाती है। 1713 में इनकी क्या हो जाती है, डेथ हो जाती है। अब ये जो होते हैं इनको ज़्यादा एकेडमिक से, ज़्यादा एडमिनिस्ट्रेटिव पॉलिसी से कोई लेना देना नहीं है। सरकारी में क्या चल रहा है, हमारे राज दरबार में क्या चल रहा है, हमें कोई मतलब नहीं, मतलब एकदम बेफिक्र हैं। इसलिए इनका एक टाइटल भी है शाह ए बेफिक्र। तो शाह ए बेखबर या बेफिक्र जो है वो बहादुर शाह फर्स्ट को ही कहा जाता है और ये टाइटल उनको एक मुगल हिस्टोरियन काफ़ी खान के द्वारा दिया गया है।
जैसा कि मैंने इन्होंने कहा कि ये अच्छे संबंध बनाना चाहते थे, जैसे कि Aurangzeb की पॉलिसी बहुत ही ज़्यादा क्रूर थी, उन्होंने मराठास, राजपूत, जाट, सिख सबके साथ विद्रोह करके रखा हुआ था। तो इन्होंने इन जो रिलेशंस थे इनको सुधारने की कोशिश की, जैसे कि गुरु गुरु गोविंद सिंह जी के साथ सुधारने की कोशिश की, वैसे ही हिंदुओं के लिए भी अच्छी पॉलिसीज़ बनाई, पूरी तरीके से नहीं लेकिन कुछ जजिया टैक्सेस में इन्होंने रिलैक्सेशन भी दिया, ठीक है। साथ ही साथ इन्होंने मराठास को परमिशन दे दी थी दक्कन के कुछ रीजन में सरदेशमुखी वसूलने की, लेकिन चौथ अभी नहीं दिया था। सरदेशमुखी जो टैक्स वसूला करते थे मराठास, उनको परमिशन यहाँ पर दे दी गई थी। इनके बाद बहादुर शाह फर्स्ट के बाद इनके भी चार बेटे होते हैं, और जब भी चार बेटे तीन बेटे वाली बातें होती तो बैटल ऑफ सक्सेशन, उत्तराधिकार की लड़ाई होना बहुत स्वाभाविक बात है। तो यहाँ पे बहादुर शाह फर्स्ट के भी जो चार बेटे होते हैं उनके बीच में भी बैटल ऑफ सक्सेशन होती है, लेकिन फाइनली जो जीतता है वो गद्दी पर बैठता है। तो जीतता कौन है? जानदार शाह। तो जानदार शाह का जो कार्यकाल है वो बहुत कम समय का है, केवल एक साल का है। इनके पास भी एक टाइटल है, बहुत ही इंटरेस्टिंग टाइटल है, लंपट मूर्ख। इनको क्या टाइटल दिया गया है? जैसे कि उनको शाह बेखबर दिया गया है, वैसे ही जहांदार शाह को भी जो टाइटल दिया गया है वो लंपट मूर्ख का टाइटल दिया गया है। इन्होंने 1712 से 1713 केवल एक साल ही गद्दी पर बैठे थे। सो यहाँ पर इनके फादर की डेथ हो जाने के बाद इनके जो भाई हैं आजिम उश शाह, और इनके बीच में बैटल ऑफ सक्सेशन की लड़ाई होती है, जिसमें जानदार शाह जीत जाते हैं और 11 मंथ तक गद्दी पर बैठते हैं, ठीक है। ये इनकी जो वाइफ होती हैं या फिर इनके दरबार में जो आप देखेंगे पावर है वो लाल कुंवर के पास है। लाल कुंवर कौन है? एक प्रोस्टिट्यूट भी लिखा मिलता है, कुछ बुक में मिलता है कि इनकी कोर्ट में डांस करने वाली थी, बाद में शादी कर लेते हैं और उनकी पावर बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो इनके दरबार में लाल कुंवर जो थी वो बहुत पावरफुल थी, जो कि पूरे एडमिनिस्ट्रेशन पर कंट्रोल करने का काम करती थी। इनका ज़्यादातर समय जो है वो हरम में ही, मौज मस्ती में ही बीता करता था, ठीक है। लेकिन इन्होंने अपने रेवेन्यू को इंक्रीज़ करने के लिए इजारा सिस्टम की शुरुआत की थी। इजारा सिस्टम मतलब जैसे कि एक ज़मीन है, यहाँ से आपको टैक्स वसूलना है, तो हम क्या करेंगे, टेंडर, जैसे कि कंस्ट्रक्शन होना होता है रोड का तो गवर्नमेंट के द्वारा टेंडर निकाला जाता है, जो ज़्यादा बोली देता लगाता है गवर्नमेंट उसको वो टेंडर दे देती है। इस तरीके से काम होता है ना, टेंडर सिस्टम, बिडिंग सिस्टम। तो वैसे ही यहाँ पे टैक्स वसूलने के लिए इजारा सिस्टम की शुरुआत यहाँ पे इनके द्वारा की गई थी। ये राजा बने थे जुल्फ़िकार खान के कारण, इसलिए बाद में इनको प्राइम मिनिस्टर या पीएम बनाया गया था बाय द जहांदार सिंह, ठीक है ना। जैसा कि मैंने कहा। अच्छा, इन्होंने सिखों के साथ अच्छे संबंध बनाए, राजपूतों के साथ भी अच्छे संबंध बनाए, और एक महाराजा थे महाराजा अजीत सिंह, और उनको भी मिर्जा का टाइटल जो है वो इनके द्वारा दिया गया था। तो सभी के साथ मैत्रीपूर्ण संबंध बनाने की कोशिश इन्होंने की। लेकिन इनके जो भाई का लड़का था, मतलब इनका क्या हो गया, नीज, भतीजा जो हो गया, तो।
उसने इनके खिलाफ विद्रोह कर दिया और बैटल ऑफ आगरा हुई। तो आगरा में लड़ाई होती है जहांदार शाह और फर्रुख सैयर के बीच में। फर्रुख सैयर उसका नेफ्यू है, ठीक है, सॉरी नेफ्यू है, मैंने नीज बोल दिया था गलती से, नेफ्यू है। तो ये जो आजिम उन शाह हैं उनके ही बेटे हैं। तो यहाँ पर सैयद ब्रदर की सहायता से फर्रुख सैयर जो है वो जहांदार शाह को गद्दी से हटाता है और खुद गद्दी पर बैठ जाता है। तो अगला मुगल राजा कौन बन चुका है? फर्रुख सैयर बन चुका है। 1713 से 1719 के बीच में इनका समय है। ये किसकी मदद से गद्दी पे बैठा है? तो ये बैठा है सैयद बंधु की मदद से। सैयद बंधु कौन है? तो अब्दुल खान और हुसैन अली खान को हम सैयद ब्रदर के नाम से जानते हैं। और ये पपेट की तरह, फर्रुख सैयद जो इनके पपेट की तरह काम करता है, क्योंकि इन्होंने ही तो इसे गद्दी पे बिठाया। बेसिकली जो सैयद ब्रदर हैं इनको किंग मेकर के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि इन्होंने चार राजाओं को चार राजाओं को Mughal Sultanate की गद्दी पे बिठाला। उनमें से पहले राजा कौन है? फर्रुख सैयर है। अभी हम आगे देखेंगे और कौन-कौन से राजा को अली बंधु, सॉरी सैयद बंधुओं ने जो है ब्रदर्स ने किंग बनाया था। अब इनकी जो पॉलिसीज़ थी वो इन्होंने सबसे पहले जजिया कर को ख़त्म किया और जो धार्मिक कर लगते थे, तीर्थ यात्रा पे कर लगते थे, उनको भी इन्होंने स्टॉप किया, समाप्त करने की घोषणा की। लेकिन बंदा बहादुर जो थे गुरु गोविंद सिंह जी के बाद, तो उनका जो विद्रोह था वो लगातार बढ़ता जा रहा था। वो पंजाब वगैरह जो गंगा का दोआब का रीज़न है वहाँ तक पहुँच चुके थे। तो इसलिए फर्रुख सैयर ने बंदा बहादुर को मरवा दिया। तो बंदा बहादुर को किसने मरवाया? तो फर्रुख सैयर के द्वारा बंदा बहादुर को मारा गया था। अब जो फर्रुख सैयर होते हैं वो बीमार पड़ जाते हैं, है ना, वो थोड़ा सा बीमार पड़ जाते हैं। तो एक ब्रिटिशर्स होता है विलियम हैमिल्टन, फर्रुख सैयर की डिसीज़ का इलाज करने में बहुत मदद करता है और फर्रुख सैयर ठीक हो जाते हैं। तो खुश होकर 1717 में फर्रुख सैयर एक फरमान जारी करते हैं जिसको हम ईस्ट इंडिया कंपनी का मैग्ना कार्टा कहते हैं। ऐसा हम क्यों कहते हैं? क्योंकि Farrukh Siyar British East India करने को, कंपनी को फ्री में व्यापार करने की परमिशन दे देते हैं कि आप टैक्स भी वसूल सकते हैं, अपनी टकसालें भी लगा सकते हैं और फ्री व्यापार भी कर सकते हैं, केवल आपको ईयरली तीन हज़ार रुपये ही पेमेंट करनी होगी। तो इस तरीके से फर्रुख सैयर का जो फरमान होता है वो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की पावर को बहुत ज़्यादा बढ़ा देता है और इसे हम ईस्ट इंडिया कंपनी का मैग्ना कार्टा कहते हैं। तो फर्रुख सैयर का फरमान कब आता है? 1717 में आता है। हालांकि ये जो दस्तक या पास होता है इसका उपयोग ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा गलत रूप से किया जाता है, वो बात की चीज़ें हैं जो कि हमने Modern History में कवर की थी, ठीक है। तो ये फर्रुख सैयर का फरमान हो गया। लेकिन यहाँ पे अब जो सैयद ब्रदर हैं उनको ये राजा पसंद नहीं आ रहे हैं, ये अपनी मर्ज़ी से ज़्यादा काम कर रहे हैं। तो सैयद ब्रदर डिसाइड करते हैं कि इनको गद्दी से हटाएंगे। तो महाराजा अजीत सिंह की सहायता से और सैयद ब्रदर मिलके जो है फर्रुख सैयर को मार देते हैं, उनको गद्दी से हटा देते हैं। अब सैयद ब्रदर जो होते हैं तीन दिन बाद, राजा के मरने के तीन दिन बाद जो है अजीत सिंह की सहायता से रफ़ी उद दराजत को गद्दी पर बिठालते हैं। तो रफ़ी उर दराजत को गद्दी पर बिठाला, ये अगले Mughal Sultanate बनते हैं, लेकिन बीमारी के कारण कुछ समय में ही इनकी डेथ हो जाती है। उसके बाद जून 1719 में रफ़ी उद्दौला को सैयद बंधु जो हैं, सैयद ब्रदर जो हैं, वो गद्दी पे बिठालते हैं, लेकिन इनको अफीम की लत बहुत ज़्यादा होती है, ड्रग के एडिक्टेड होते हैं और इनकी भी डेथ हो जाती है। और फिर चौथे नंबर पे आते हैं मोहम्मद शाह, जिनका टाइटल होता है रंगीला। ऐसा बोला जाता है कई बार एक कोर्ट में लड़कियों के गेटअप में, लड़कियों की ड्रेस में भी आ जाते हैं, आर्ट और कल्चर को प्रमोट करते हैं। अधिकतर समय you know, हरम में ही व्यतीत होता है, ड्रग एडिक्टेड है, इसलिए उनको एक टाइटल दिया गया है विच इज़ रंगीला। तो मोहम्मद शाह रंगीला, इनको भी फर्रुख सैयद की तरह सैयद बंधुओं के द्वारा ही गद्दी पे बिठाला जाता है। इस तरीके से सैयद बंधु चार राजाओं को मुगल तख्त पे बिठालते हैं, इसलिए सैयद बंधु को हम क्या बोले हैं, किंग मेकर का नाम दिया है। तो 17 साल की उम्र में मोहम्मद शाह रंगीला गद्दी पर बैठते हैं। 1719 से लेकर 1748 के बीच का इनका समय है। तो ये सैयद बंधु हैं, सैयद ब्रदर हैं, हसन, हुसैन अली खान है और अब्दुल्ला खान है। इनकी पावर लगातार बढ़ते जा रही है। तो ये मोहम्मद शाह सोचते हैं इन दोनों को मरवा देते हैं, राजा तो हम बन गए हैं, अब इनको निपटवा देते हैं। तो बिल्कुल ऐसा ही किया जाता है। आसफ जहाँ वन की सहायता से जो है वो सैयद बंधुओं को मार मरवा दिया जाता है मोहम्मद शाह रंगीला के द्वारा, ठीक है ना। एक को फतेहपुर सीकरी में मरवाते हैं और दूसरे को पॉइजन दे के इनकी डेथ करवा दी जाती है। अब 1739 की घटना होती है। इसके बाद Mughal Sultanate की हालत एकदम बहुत ही ख़राब है। मतलब आप कह सकते हो कि Mughal Sultanate इसके बाद जो है वो वेंटिलेशन पे चली गई है, वेंटिलेटर पे चली गई है। वो वेंटिलेटर पे ही रहेगी जब तक ऑक्सीजन मिल रही, ठीक है, नहीं तो ख़त्म, ठीक है ना। तो नादिर शाह, नादिर शाह को ईरान का नेपोलियन कहते हैं। पर्शियन व्यक्ति है, आता है और भारत पर हमला करता है। लगभग 50 दिनों तक वो दिल्ली पर रहता है, दिल्ली में कब्जा करता है, लगातार लूटपाट करता है। तख्त है तावूश जो कि शाहजहाँ ने बनवाया था, जिसमें कोहिनूर हीरा भी लगा हुआ था, वो लूट कर अपने साथ ले जाता है। तो जो नादिर शाह का हमला होता है उसके कारण दिल्ली सल्तनत पूरी तरीके से टूट जाती है, है ना। इसके बाद दिल्ली सल्तनत का अस्तित्व बहुत ही कमज़ोर हो जाता है। तो ये नादिर शाह हैं, इन्होंने मयूर सिंहासन और कोहिनूर हीरा को छीना था। अब यहाँ पर बैटल ऑफ करनाल होता है। तो उस समय एक अफगान का व्यक्ति अहमद शाह अब्दाली भी कोशिश करता है भारत पर हमला करने की। तो नादिर शाह और अहमद शाह अब्दाली के बीच में बैटल ऑफ करनाल होती है, जिसमें नादिर शाह जो है वो नेपोलियन ऐसे ही थोड़ी ना बोल रहे हैं, इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि वो हर बैटल जीत रहे हैं। तो नेपोलियन नादिर शाह जीत जाते हैं और अहमद शाह अब्दाली को अपना जनरल अपॉइंट कर देते हैं। बाद में 1748 में अहमद शाह अब्दाली का हमला भी जो है वो दिल्ली में होता है फॉर द फर्स्ट टाइम।
ठीक है ना, 1748 में। किसके समय? मोहम्मद शाह रंगीला के समय अहमद शाह अब्दाली का हमला भारत में होता है। ये टोटल 7 टाइम्स भारत पर हमला करते हैं, 7 बार हमला करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, कोई भी राजा अगर पावरफुल नहीं है, वो नशे में है, लड़कियों की ड्रेस पहन के दरबार में घूम रहा है, हरम में बिजी है, तो ऐसे में जो उसके गवर्नर्स होते हैं, जो उनके सूबेदार होते हैं, वो अपने आप को पावरफुल समझने लगते हैं, अपनी सेना को, अपनी आर्मी को ट्रेन कर लेते हैं और ख़ुद फिर अपने आप को राजा डिक्लेयर कर देते हैं। बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। तो निज़ाम उल मुल्क, जिनको चिंकलेस खां के नाम से जानते हैं, हैदराबाद का जो रीज़न है, दक्कन का जो रीज़न है, वहाँ पे सेपरेट अपनी पावर बना लेते हैं। शहादत खान जो है अवध में अपनी सेपरेट पावर बना लेते हैं और मुर्शिद कुली खान बंगाल, बिहार और उड़ीसा में अपनी अलग पावर बना लेते हैं। अगर अलग-अलग जो मुग़ल साम्राज्य से अलग हो, अलग-अलग होके यहाँ पे स्टेट बनने लगे हैं। किसके समय? मोहम्मद शाह रंगीला के समय सबसे ज़्यादा अलग-अलग स्टेट का फॉर्मेशन हो जाता है, ठीक है। अब मोहम्मद शाह रंगीला के समय एक और अच्छा काम होता है, एक जो साइंटिफिक वर्क होता है जिसका नाम है ज़िज़ ए मोहम्मद शाही। ये जो बुक है वो जय सिंह सेकंड के द्वारा लिखी गई है और एक साइंटिफिक बुक है, लगभग 400 पेजों की बुक है। ये भी मोहम्मद शाह रंगीला के समय ही लिखी गई है। अब यहाँ पर जो जैसे कि मैंने बताया 1748 में अहमद शाह अब्दाली आक्रमण करते हैं मुगलों पर, तो मुगल आर्मी और अहमद शाह अब्दाली के बीच में बैटल होती है जिसको बैटल ऑफ मणिपुर, मनुपुर के नाम से जाना जाता है। इसमें मुगल आर्मी जीत जाती है, लेकिन जीतने के बाद भी एक तरीके से हारती है क्योंकि बहुत सारा लॉस हो जाता है, पूरी मिलिट्री डिस्ट्रॉय हो जाती है, बहुत सारे लोग मर जाते हैं और इस डेथ का सदमा, इस बैटल का जो लॉस है उसका सदमा ये झेल नहीं पाते हैं मोहम्मद शाह रंगीला और उनकी फिर डेथ हो जाती है। तो 26 अप्रैल 1748 में मोहम्मद शाह रंगीला की डेथ हो जाती है। इसके बाद अहमद शाह गद्दी पर बैठते हैं। तो अगले मुगल रूलर या फोर्टीन नंबर के मुगल रूलर कौन बनते हैं? अहमद शाह बहादुर या अहमद शाह बनते हैं 1748 से 1754। इनका जो समय है बेसिकली अहमद शाह अब्दाली के हमलों के लिए जाना जाता है। जैसे कहा मैंने कहा 7 हमले होते, सबसे ज़्यादा हमले जो अहमद शाह अब्दाली अफगानों के होते हैं वो अहमद शाह बहादुर के समय ही होते हैं। तो इस समय पूरा Mughal Sultanate एकदम कोलैप्स कर जाता है, एकदम डिस्ट्रॉय होने लगता है, बहुत ज़्यादा डिक्लाइन पे चला जाता है। ये भी एक ऐसे एम्परर हैं जिन्होंने अपनी लाइफ अपने हरम में ही व्यतीत की है। इन्होंने सफदरगंज को नवाब ऑफ अवध बना दिया, ठीक है, इमाद उल मुल्क को ग्रांड वज़ीर बना दिया, मीर बख्शी बना दिया, मोइन उल मुल्क जो कि क़ियामुद्दीन खां के बेटे थे इनको पंजाब का गवर्नर बना दिया और ख़ुद एकदम हरम में व्यस्त हैं। तो ये जो लोग हैं ये आपस में अब विद्रोह तो करने लगेंगे, है ना। तो इमाद उल मुल्क ने वही विद्रोह किया और इनको हटाने में जो योगदान है वो इमाद उल मुल्क का ही देखने को मिलता है। यहाँ पर अगर हम बात करें तो इनके कोर्ट में जो इनकी राजमाता थे ऊधम बाई का कंट्रोल देखने को मिलता है।
तो इमाद उल उल्क ने, मुल्क ने क्या किया, अब राजा तो एकदम व्यस्त हैं, तो उस समय करेंसी जो चलती थी मैंने सिखाया था दाम चला करते थे, तो इन्होंने लगभग बहुत सारी मनी को कलेक्ट कर लिया, बहुत सारे दाम को कलेक्ट कर लिया और जो मिलिट्री थी, जो आर्मी थी, उनको सैलरी देना बंद कर दिया। मतलब एडमिनिस्ट्रेशन एक तरीके से कोलैप्स कर गया था, आर्मी कोलैप्स कर गई थी, कोई भी ऑफिशियल वर्क सही तरीके से नहीं हो रहा था। और बिल्कुल इन्होंने फिर मराठास की मदद ली, नाना साहब पेशवा की मदद ली और इनको गद्दी से हटा दिया। तो अहमद शाह को इमादुल मुल्क के द्वारा गद्दी से हटा दिया गया और आलमगीर सेकेंड को गद्दी पे बिठाया गया। 1754 से 1759 की घटना है। तो आलमगीर सेकंड गद्दी पे बैठते और इनके समय ही बहुत ही famous battle of Plassey, Plassey का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन में होता है रॉबर्ट क्लाइव के नेतृत्व में, जो कि मैंने Modern History में कवर किया था। तो बैटल ऑफ प्लासी के समय दिल्ली सल्तनत, दिल्ली की गद्दी पे, Mughal Sultanate की गद्दी पे कौन बैठा हुआ था? तो आलमगीर सेकंड बैठे हुए थे। आलमगीर सेकंड के बाद शाह आलम सेकंड गद्दी पे बैठते हैं और इनका समय है 1759 से 1806 के बीच में। इनका एक्चुअल नाम अली गौहर होता है। शाह आलम सेकंड गद्दी पे बैठते हैं और इन्हीं के समय 1761 में अहमद शाह अब्दाली अफगानी सेना और मराठाओं की सेना के बीच में थर्ड बैटल ऑफ पानीपत लड़ा जाता है। तो थर्ड बैटल ऑफ पानीपत किसके समय लड़ा जा रहा है? तो शाह आलम सेकंड के समय लड़ा जा रहा है। ये Shah Alam second battle of Buxar में भी पार्टिसिपेट करते हैं, जो कि सत्रह सौ चौंसठ में होती है। तो इन्होंने बैटल ऑफ बक्सर में पार्टिसिपेट किया किसके साथ? मीर कासिम, सिराजुद्दौला और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी इनके अगेंस्ट में थे। इन्होंने बैटल ऑफ बक्सर लड़ा, जिसमें ये लोग बैटल ऑफ बक्सर हार जाते हैं। मीर कासिम, सिराजुद्दौला और शाह बहादुर सेकेंड, ये सभी लोग क्या है, बैटल ऑफ जो बक्सर है वो हार जाते हैं। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जीत जाती है। हेक्टर मुनरो उस समय गवर्नर होते हैं। फिर इन सबको मिला के रॉबर्ट क्लाइव को बुलाया जाता है इलाहाबाद, और इलाहाबाद की ट्रिटी होती है, इलाहाबाद की संधि होती है सत्रह सौ पैंसठ में। इलाहाबाद की संधि के बाद क्या होता है, जो बंगाल, बिहार, उड़ीसा की दीवानी अधिकार पूरे तरीके से किसके कंट्रोल में आ जाते हैं, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के कंट्रोल में आ जाते हैं और मुगल सम्राट का जो राजा है उसको पेंशन दे के छोड़ दिया जाता है। तो पहला पेंशन भोगी व्यक्ति, पहला ऐसा Mughal Sultanate का राजा जिसको पेंशन मिलना शुरू की थी, वो शाह आलम सेकेंड है। कौन है वो? शाह आलम सेकेंड पहला Mughal Sultanate का राजा है जिसको पेंशन मिलना शुरू हुई थी। मतलब Mughal Sultanate की हालत बहुत ख़राब हो चुकी है। फिर उसके बाद अकबर सेकेंड गद्दी पर बैठते हैं 1806 से 37 के बीच में। ये भी पेंशन भोगी हैं, इनको भी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा पेंशन मिलती है। इन्होंने ही राजा राम मोहन राय को राजा का टाइटल दिया था। इन्होंने हिंदू मुस्लिम एकता के लिए, हिंदू मुस्लिम यूनिटी को बढ़ाने के लिए एक फेस्टिवल की शुरुआत की थी, फूल बालों की शेर। तो ये फेस्टिवल की शुरुआत अकबर सेकेंड के द्वारा की गई थी। इसके बाद बहादुर शाह सेकेंड गद्दी पे बैठते हैं। ये ज़फ़र के नाम से पोएट, उर्दू में कविताएं लिखा करते हैं, इसलिए इनको बहादुर शाह ज़फ़र के नाम से भी जाना जाता है। ये लास्ट मुगल रूलर होते हैं।
इन्हें भी पेंशन दी जाती है। लेकिन यहाँ पे बात होती है कि ये 1857 के रिवॉल्ट में पार्टिसिपेट करते हैं दिल्ली की तरफ से, दिल्ली से इनका नेतृत्व होता है। तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में पार्टिसिपेट करते हैं। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को कुचलने के बाद ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा इनको रंगून भेज दिया जाता है और 1862 में इनकी डेथ हो जाती है। इस तरीके से आप देखेंगे Mughal Sultanate का अंतिम राजा बहादुर शाह जफर भी मर जाता है। तो इस तरीके से पूरी की पूरी Mughal Sultanate ख़त्म हो जाती है और केवल और केवल अब राज होता है ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का, जो कि Modern History में हमने कवर किया हुआ है। इस तरीके से Mughal Sultanate आपका ख़त्म होता है, जो कि एक बहुत बड़ा पोर्शन था आपका medieval history का। तो क्वेश्चन कैसा बनेगा अगर आपको मेंस राइटिंग करनी है कि क्या रीज़न है decline ऑफ द Mughal, तो आप बह-, बोलेंगे कि Aurangzeb के बाद स्टेबिलिटी नहीं होना, हमेशा बैटल ऑफ सक्सेशन होता रहना, उत्तराधिकार की लड़ाई होते रहना, इसके अलावा कोई भी पावरफुल रूलर ना होना, वो आर्ट, कल्चर, हरम, नृत्य, गाना, संगीत, ड्रग्स में ही एडिक्टेड थे, तो उतनी अच्छी इनकी एडमिनिस्ट्रेटिव पॉलिसीज़ नहीं थी। तीसरी बात, अहमद शाह अब्दाली और नादिर शाह का हमला होना। नादिर शाह के हमले के बाद जो मिलिट्री थी वो पूरी तरीके से कोलैप्स कर गई थी, पूरी इकोनॉमी कोलैप्स कर गई थी, है ना। कोई भी एक सेंट्रल पावरफुल पावर ना होना, क्योंकि मोहम्मद शाह रंगीला के समय आप दक्कन, अवध, हैदराबाद, बंगाल सब कहीं सेपरेट स्टेट बनने लगे थे, तो एक वो भी रीज़न था। और Aurangzeb की ऑर्थोडॉक्स पॉलिसी भी एक रीज़न थी, क्योंकि उसने मराठा, सिख सभी लोगों के साथ पंगे लेके रखे हुए थे। तो ये कुछ रीजंस हैं जिनके कारण धीरे-धीरे Mughal Sultanate का पतन हो गया। तो एक बहुत अच्छा आंसर आप यहाँ पर लिख पाएंगे। तो मैंने प्रीलिम्स और मेंस के हिसाब से सारी बातें, वन डे एग्जाम के हिसाब से भी सारी बातें आपको कवर कर दी हैं। अब लगातार आप लोगों के कमेंट आ रहे थे कि आप लोग विजयनगर साम्राज्य, उसके अलावा जो भक्ति मूवमेंट है, रिलीजियस मूवमेंट है, उसको भी देखना चाहते हैं, जैन धर्म और बौद्ध धर्म के बारे में सीखना चाहते हैं, तो आगे की क्लास में हम उन्हीं विषयों पर चर्चा करेंगे। तब तक अपना ध्यान रखेंगे। और हाँ, क्लास ओवर होने के बाद Parcham की एप्लीकेशन पे जाइए तो आपको एक क्विज़ मिलेगा जो कि आज से रिलेटेड रहेगा। उस क्विज़ को आप दोगे तो आपको पता चलेगा कि मुग़ल साम्राज्य की आपको कितनी समझ विकसित हुई है। ठीक है, तो thank you so much and take care, bye bye.